Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class tenth maths की एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए, इसमें हमें बोला गया है कि चेक वेदर सिक्स की power n can end with digit zero for any natural number n. यानी कि क्या अगर सिक्स की पावर एन है, और एन कुछ भी हो सकता है, एन वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, एन एन की कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो क्या सिक्स की कोई भी पावर है, जब उसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो उसकी लास्ट डिजिट क्या ज़ीरो आ सकती है? एक बार हम ऐसे ही चेक कर लेते हैं। सिक्स की पावर वन क्या होता है? सिक्स। सिक्स की पावर टू क्या होता है? सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स होता है। सिक्स की पावर थ्री क्या होता है? सिक्स की पावर थ्री होता है टू वन एट। तो इस तरीके से हम लोग करते जाते हैं, करते जाते हैं, तो क्या कभी ज़ीरो आएगा एंड में? तो देखो, सबसे पहले हम लोग ये चेक करते हैं, ये एक्चुअली थ्योरम है जिसको हम लोग प्रूफ कर रहे हैं। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो किसी भी नंबर के एंड में ज़ीरो अगर आता है ना, तो वो नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तो सबसे पहले आप ये देख लो कि सिक्स की पावर एन, एन की जगह मैं वन रख रही हूँ, सिक्स, क्या ये फाइव से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा। सिक्स की पावर टू थर्टी सिक्स, क्या फाइव से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा है। तो हम लोगों को ये बात समझ में आ गई है कि अगर सिक्स की कोई भी पावर है उसके एंड में ज़ीरो नहीं आ सकता है। क्यों ज़ीरो क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि अगर ज़ीरो आता है ना किसी भी नंबर के बाद तो वो फाइव से डिवाइड पक्का होता ही होता है, मगर सिक्स की पावर्स के टेम के प्रोसेस में ऐसा नहीं हो रहा है। तो इफ़ द नंबर सिक्स की power n end with digit zero then it should be divisible by five as we know any number with the unit digit at zero or five is divisible by five. But prime factorization जब हमने करी सिक्स की पावर एन की तो टू इंटू थ्री की पावर एन आई। तो प्राइम फैक्टराइजेशन करने के बाद हम लोगों को समझ में आया कि इसमें फाइव तो आता ही नहीं है। अगर फाइव नहीं आता है तो एंड में ज़ीरो नहीं आएगा, क्योंकि कोई भी नंबर के एंड में ज़ीरो अगर आएगा तो वो फाइव से ज़रूर कटेगा। मगर सिक्स को आप कैसे भी लिख रहे हो ना, सिक्स की फॉर्म में लिख रहे हो, सिक्स इंटू सिक्स की फॉर्म में लिख रहे हो, कैसे भी लिख रहे हो, सिक्स की पावर में हमें फाइव नहीं मिल रहा, क्योंकि फाइव नहीं मिल रहा इसलिए भाई इस नंबर के एंड में ज़ीरो नहीं आएगा। Hence it is clear that for any natural number n, six की power n is not divisible by five. Six की पावर एन फाइव से डिविजिबल नहीं होगी, सिक्स की पावर फाइव सॉरी सिक्स की पावर एन फाइव से डिविजिबल नहीं होगी। And thus it proves that six की power n can not end with digit zero for any natural number. यानी कि अगर सिक्स की पावर एन है ना और एन की वैल्यू कुछ भी है, थ्री है, फोर है, फाइव है, तो जब हम सॉल्व करेंगे ना तो लास्ट में ज़ीरो नहीं आएगा कभी भी। सिंपल सा था। देखो ये जो थ्योरी मैंने लिखी हुई है ना, इसको थोड़ा सा आप लोगों को एग्जाम में लिख के आना होगा, तीन नंबर का ये कई बार आ जाता है। तो सिक्स की पावर एन क्या ज़ीरो से एंड हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि ये कभी भी फाइव से डिवाइड नहीं होगा। जब हमने प्राइम फैक्टराइजेशन करा तो हमें ये चीज़ दिख गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and this are composite number. ये कॉम्पोजिट नंबर क्यों है? तो सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि कॉम्पोजिट नंबर क्या होते हैं। तो composite number is a positive integer that can be formed by multiplying two smaller positive number. तो दो नंबर को मल्टीप्लाई करके अगर कोई नंबर बन रहा है तो वो कंपोजिट नंबर है, यानी कि हमें दो नंबर को मल्टीप्लाई करते हुए दिखाना है। अगर मल्टीप्लाई करते हुए हम दिखा पाए तो कंपोजिट वो हो जाएगा। तो कंपोजिट की डेफिनेशन ये है। अब ये अपने पास आ रहा है तो इसमें हम देखो यहाँ पर भी थर्टीन है, यहाँ पर भी थर्टीन है, थर्टीन कॉमन ले लेंगे तो थर्टीन इंटू this, तो सेवेंटी सेवन और प्लस वन, राइट। तो थर्टीन इंटू सेवेंटी एट की फॉर्म में यहाँ पर आ जाएगा। तो ये तो कॉम्पोजिट नंबर हो गया, क्योंकि कॉम्पोजिट नंबर की डेफिनेशन क्या थी कि भाई मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में अगर आप उसको लिख पाएंगे तो वो कॉम्पोजिट नंबर हो जाएगा। और सेवेंटी एट को आप और फैक्टराइजेशन करके लिखेंगे तो ये आ जाएगा two into three into thirteen. आप लोग इस तरीके से फैक्टराइजेशन करेंगे तो आपका ये आ जाएगा। तो अब ये हमारे पास आएगा two into three into thirteen की पावर टू। तो ये कॉम्पोजिट नंबर है क्योंकि ये मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में आ रहा है। इस वाले को मैं बी मान लेती हूँ और यहाँ पे लिख देती हूँ seven into six into five into four into three into two into one और प्लस फाइव। तो मैं फाइव कॉमन ले लूँ, फाइव कॉमन ले लूँगी मैं, तो सेवन इंटू सिक्स, फाइव था तो ये वन हो जाएगा, into four into three into two into one और प्लस वन, इस तरीके से आ जाएगा, है ना। अब मैं क्या करती हूँ, इन सबको मल्टीप्लाई कर लेती हूँ। ये वाले, ये जितने भी हैं इन सबको आप मल्टीप्लाई कर लें। तो देखो ये, ये तो वन है ना, सेवन नहीं है, वन है, ध्यान से, हाँ वन है ये। तो थ्री टू जा सिक्स इंटू वन सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, है ना, ट्वेंटी फोर हो जाएगा। और सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, तो forty two into twenty four और plus one, forty two into twenty four plus one जब आप करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन। आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, यही आने वाला है आपका आंसर। तो देखो मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में आपने दोनों को लिख दिया ना, तो एज आप लोग आगे लिखेंगे as A and B are expressed, A और बी दोनों को आपने एक्सप्रेस कर दिया है as a product of primes, है ना, प्राइम नंबर के प्रोडक्ट की फॉर्म में आपने इनको रिप्रेजेंट कर दिया है as a product of primes, therefore both are composite numbers, both are Composite numbers. तो आप समझ रहे हैं कि क्या हुआ है, ये दोनों के दोनों कॉम्पोजिट नंबर क्यों हैं, क्योंकि आपने कॉमन वगैरह लिया तो ये ऐसे मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में, प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में आपने रिप्रेजेंट कर दिए। तो ये हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स देखा। अब देखिए जो क्वेश्चन नंबर सेवन है उसमें लिखा हुआ है there is a circular path, एक सर्कुलर पाथ है around sports field. Sports field जो है उसके अराउंड क्या है, सर्कुलर पाथ है। स्पोर्ट्स फील्ड है उसके चारों तरफ सर्कुलर पाथ है। Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field. Sonia को पूरा फील्ड कवर करने में 18 मिनट्स लगते हैं सोनिया को। रवि को 12 मिनट्स लगते हैं सेम काम करने के लिए, तो 18 मिनट लग रहे हैं सोनिया को और 12 मिनट 12 मिनट्स लग रहे हैं रवि को। नेक्स्ट है सपोज दे बोथ स्टार्ट, दोनों के दोनों जो हैं आ, तो देखो दोनों सेम टाइम पर स्टार्ट करते हैं और दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में ही जा रहे हैं, सेम टाइम पे स्टार्ट कर रहे हैं, सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। After how many minutes they meet again at the starting point, कितने मिनट बाद दोनों स्टार्टिंग पॉइंट पर फिर से मिल जाएंगे। तो मतलब एक जो है सोनिया तो 18 मिनट ले रही है कवर करने में, रवि जो है सेम डिस्टेंस को कवर करने में 12 मिनट ले रहा है। तो दोनों कितने मिनट बाद वापस मिल जाएंगे। तो इस तरीके के क्वेश्चंस में ना कि कितने मिनट बाद दोनों वापस मिल जाएंगे, इसमें हम लोग लोएस्ट कॉमन मल्टीपल निकालते हैं। मतलब सबसे पहले है ना कितनी देर बाद मिल जाएंगे, तो सबसे पहले कितनी देर बाद मिल जाएंगे ये निकालने के लिए हम लोग इनका एलसीएम फाइंड आउट करेंगे। तो एलसीएम जब दोनों का फाइंड आउट करेंगे तो सिंपल सा आप लोग क्या करेंगे, फैक्टराइजेशन कर देंगे। ये ट्वेल्व का फैक्टर जो हो जाएगा two into two into three और जो एटीन का हो जाएगा वो हो जाएगा two into three into three. LCM निकालना है तो ये वाले दोनों कॉमन है और ये वाले दोनों कॉमन है। तो एलसीएम कैसे निकलेगा, ये एक बार लिखा जाएगा, ये एक बार लिखा जाएगा, ये एक बार और ये एक बार लिखा जाएगा, राइट। इसी तरीके से एलसीएम निकलता है। तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो यानी कि thirty six minutes, thirty six minute बाद वो मिल जाएंगे। तो वो लोग कब मिल जाएंगे, थर्टी सिक्स मिनट बाद। ये वाला तो फर्स्ट वाले का है, यहाँ पे पूरा नीचे सोल्यूशन आपको मैंने करके दिया हुआ है कि कितने मिनट बाद मिल जाएंगे। Minimum time they will take, जो मिनिमम टाइम होता है ना वो होता है एलसीएम। एलसीएम इन दोनों का निकालेंगे तो छत्तीस मिनट आ जाएगा। प्राइम फैक्टराइजेशन आप लोग कर लीजिए और एलसीएम सिंपली निकाल दीजिए।
है ना, ये हो जाएगा टू नाइन जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, बस, और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो हमारी एक्सरसाइज यहाँ पर हो गई कंप्लीट। होपफुली आपको समझ में आया होगा हम लोगों ने एलसीएम क्यों लिया है, क्योंकि मिनिमम टाइम निकालना था। तो इस तरीके से हमारा हो गया, ये वाली एक्सरसाइज हो गई। इसके बाद एक एक्सरसाइज और है, जल्दी हमारा चैप्टर कवर हो जाएगा। Thank you. Subscribe ज़रूर करिएगा चैनल को।